वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे क्रिस्पी chicken roll paratha और वो भी मेरे स्टाइल में, बहुत ही इजी है। तो आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, लाइक कर देना है, बेल आइकन को प्रेस कर देना है ताकि आप लोगों को मेरी न्यू नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए रेसिपी की तरफ चलते हैं। ये पाँच कप हम मैदा लेंगे। मेजरमेंट आप जो है, जैसे अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कोई प्याली वगैरह से भी मेजरमेंट कर सकते हैं। ये चार चम्मच हम ऑयल लेंगे। ऑयल हो या घी, आप जो भी आपके पास अवेलेबल आप वो ऐड कर सकते हैं। नमक आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। मैंने वन टीस्पून ऐड किया है। अब इन सबको हम हाथ की मदद से अच्छे से पहले मिक्स करेंगे। इसके अंदर आहिस्ता आहिस्ता करके पानी ऐड करते जाएंगे। जैसे हम आटा गूंदते उसी तरह हमने ये भी तैयार करना है। ये डो भी उसी तरह ही हमने तैयार करना है जिस तरह आटा हमने आटा हम गूंदते हैं। कोशिश करें आप इसमें ऑयल ही ऐड करें। ऑयल से ये है पराठा बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही मज़ेदार तैयार होगा। तो आपने पाँच मिनट तक अच्छे से गूंद लेना है। और दूसरी बात ये है कि मैदे मैदे का जो आटा है इसे गूंदना बहुत ही मुश्किल होता है। जो नॉर्मल आटा होता है वो तो ईज़िली गूंद जाता है, पर इसको गूंदना थोड़ा मुश्किल होता है। तो कोशिश करें इसे आप ज़्यादा सॉफ्ट ना गूंदें, सही है। मलाई बोटी तैयार करेंगे तो एक बाउल लेंगे, उसमें चार से पाँच टेबल स्पून दही ऐड करेंगे, चार से पाँच टेबल स्पून करेंगे, वन टेबल स्पून काली मिर्च ऐड करेंगे, वन टेबल स्पून लाल मिर्च ऐड करेंगे और हाफ टी स्पून हल्दी का पाउडर, वन टेबल स्पून हम ऐड करेंगे चिकन पाउडर। अगर चिकन पाउडर अवेलेबल हो तो आप ऐड कर सकते हैं, अगर ना हो तो भी कोई इशू नहीं। अब इसमें हम वन टेबल स्पून नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। हाफ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे और अब हम इसके अंदर सोया सॉस, सिरका और चिली सॉस ऐड करेंगे। सिरका हम वन टेबल स्पून ऐड करेंगे। और चिली सॉस जो है वो थ्री से फोर टेबल स्पून ऐड करेंगे। आ, क्रीम अगर आप लोगों के पास घर की अवेलेबल हो तो वो ऐड करें, उससे ये टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आएगा। सोया सॉस थ्री से फोर टेबल स्पून ऐड करेंगे।
इन सबको हमने अच्छे से मिक्स करना है। इतना मिक्स करना है कि जो मसाला है वो चिकन की बिल्कुल नसों नसों तक पहुंच जाए। अच्छी तरह हम मिक्स करेंगे। अब चिकन को हमने आधे से एक घंटे तक छोड़ देना है। चिकन का जो मसाला है वो हमारा तैयार हो चुका है क्योंकि एक घंटा हो गया है। अब हम एक खूबसूरत सा फ्राई पैन लेंगे, उसमें हमने तीन से चार टेबल स्पून ऑयल ऐड करना है। ऑयल जैसे गर्म हो जाए तो जो चिकन हम लोगों ने जो चिकन को हमने मसाले लगाया था वो चिकन अब हम इसके अंदर डाल देंगे। याद रहे ऑयल को आपने अच्छे से गर्म करना है, फिर जाके आपने ये मसाला जो चिकन का मसाला है वो आपने डाल देना है। सही है। अब इन सबको हमने अच्छे से मिक्स करना है और पंद्रह से बीस मिनट तक हम इसे अच्छे से पका लेंगे। जब तक हमारा चिकन तैयार हो रहा है तब तक हम जो है वो पराठे जो है बनाना स्टार्ट करते हैं। हम हाथों पे अच्छे से ऑयल लगाएंगे ताकि जब हम डो उठाए तो हमारे हाथों पे ना चिपके, क्योंकि फिर जो है वो चिपचिपाहट ज़्यादा होगी। तो ऑयल से ये है कि जो आटा है वो हमारे हाथों पे चिपकेगा नहीं। तो अब हम इसके अंदर ऑयल ऐड करेंगे थोड़ा सा और इसे हम दोबारा से अच्छे से गूंद लेना है। अब हम थोड़ा सा जो है वो मैदे की डस्टिंग करेंगे। आज आप लोगों को बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल का roll paratha मिलेगा। अगर आप लोग इसी तरह मेरी एक एक टिप को फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त बनेगा। इसको हमने अच्छे से बेल लेना है और इसके ऊपर जो है वो ऑयल लगा लेंगे सही से। ऑयल लगाने के बाद इसे जो है हम ब्रश की मदद से अच्छे से सेट करेंगे। जैसे हम नॉर्मली सुबह के टाइम जो पराठे हम तैयार करते हैं उसी तरह हमने ये पराठे भी तैयार करने हैं। अब इनको हम अच्छे से रोल करेंगे और और इनके जो है ना सेंटर से हम कट करेंगे। इसके जो है ना छोटे छोटे पीसेस हम बना लेंगे। पराठों में आपने अच्छे से ऑयल जो है वो लगा लेना है। उससे ये है कि आपकी जो है वो बिल्कुल एक एक लेयर जो है वो नज़र आएगी।
अब हम एक पेड़ा लेंगे और उसे हमने अच्छे से बेल लेना है। अब मैदे की जो डस्टिंग वो ज़्यादा आपने नहीं करनी, ज़्यादातर आपने ऑयल से ही करना है। तो अब हम एक खूबसूरत सा फ्राई पैन लेंगे, उसमें ऑयल थोड़ा सा लगाएंगे और जैसे ही गर्म हो जाए तो और ब्रश की मदद से जो है आपने ऑयल को अच्छे से सेट कर लेना है। अब जैसे ही ऑयल जो है हमारा अच्छे से गर्म हो जाए तो फिर हम इसके अंदर पराठा डाल देंगे। तो इस पराठे में थोड़ा टाइम लगेगा, तो तब तक हम जो है वो दूसरा पराठा तैयार कर लेते हैं। पराठे जो है वो हमारे तैयार हो चुके हैं। अब हम चिकन की तरफ चलते हैं। चिकन जो है हमारा बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से तैयार हो चुका है और इसका मसाला बहुत ही ज़बरदस्त तैयार हुआ है। अब इसके अंदर हम एक कोयला रखेंगे, उससे ये कि टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आएगा। इसको हमने 10 से 15 मिनट तक अच्छे से कवर करना है रखेंगे और ये होगा 10 से 15 मिनट तक हमने इसे अच्छे से कवर कर देना है। अब हम पराठा लेंगे और इसके लिए हमने जो है वो पुदीने की चटनी तैयार की है और जो है रेड चटनी हमने तैयार की है। रेड चटनी की अगर आप लोगों ने रेसिपी देखनी है तो वो लिंक मैं मेंशन कर दूँगी, तो वहाँ से आप देख लें डिस्क्रिप्शन से। अब इसके बाद जो है वो पुदीने की चटनी ऐड करेंगे। इसको हमने अच्छे से कवर कर देना है, सही है। उसके बाद हमने थोड़े से प्याज ऐड करने हैं और प्याज जो है वो आपने इसी तरह गोल गोल ही आपने काटने हैं, सही है।
और जो चिकन हमने तैयार किया था वो हमने इसके ऊपर डाल देना है, सही है। इसी तरह आपने ऐड कर देना है। अगर आप लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप लोगों को मेरी न्यू नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसी तरह आपको अच्छी सी अच्छी वीडियोस मिलती रहेंगी। अब इसके ऊपर हम जो है वो केचप ऐड करेंगे और इसका जो है रोल बना लेंगे। और ये रोल बहुत ही मज़े का बना था। इसके अंदर जो चिकन हमने तैयार किया था वो चिकन इतना ज़बरदस्त बना था ना, मैं आपको बताऊँ टेस्ट में बहुत ही मज़े का था। इसके अंदर अगर आप लोग क्रीम मलाई ये ऐड करेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त आएगा। तो आप लोगों को मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।